Hello guys, you are very warm welcome to our channel BL story teller. और गाइस आज मैं आपके साथ WenZhou का एक शॉर्ट स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि मुझे बार बार कमेंट सेक्शन में आता था कि दी WenZhou शेयर कीजिए और मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता, तो मैं आप लोगों के लिए शॉर्ट स्टोरी WenZhou की ला सकती हूँ। लॉन्ग स्टोरी गाइस मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं बनाऊँ। तो चलिए आप लोगों की रिक्वायरमेंट पे मैं आप लोगों के साथ WenZhou की एक शॉर्ट स्टोरी शेयर करती हूँ। यहाँ पर जो Zhou zishu होता है ना, जो कि अभी हेवन विंडोज़ का ही डिसाइपल है और यहाँ पर ये काम करता है अपने मास्टर के अंदर। यहाँ पर वो बड़े मज़े से अपने सेक्ट में बैठा हुआ था। उनका सेक्ट जो है वो जल्द से जल्द नए टारगेट के लिए जा रहा था। यहाँ पर सबको अपने अपने जिसके अंडर जो हमारा Zhou zishu काम कर रहा था हेवंस विंडो के जो चीफ थे उनके अंदर, वो चाहते थे कि यहाँ पर ये सारे के सारे जो ग्लेज आर्मर है उसे कलेक्ट किया जाए। Zhou zishu भी अपने जो लीडर है उसकी बातें को ही सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देता था। प्रिंस जिन के अंदर ये काम करता था और जिन ने आद इन लोगों को आदेश दिया हुआ था कि तुम्हें जाकर ना ग्लेज आर्मर को कलेक्ट करना है। यहाँ पर Zhou zishu अपनी टीम के साथ बैठा काम कर रहा होता है कि तभी उसे पता चलता है कि जो इनका सेक्ट है ना उसके बाहर एक बहुत ही ज़्यादा घायल इंसान आया है और इनसे मदद की गुहार लगा रहा है। प्रिंस जिन जो है वो इस चीज़ पर मैटर नहीं करते, वो कहते हैं कि पहले तुम ग्लेज आर्मर पे फोकस करो। और यहाँ पर इन लोगों की एक मीटिंग ख़त्म होती है और उसके बाद Zhou zishu जो है वो रास्ते से जा रहा था कि तभी उसके पास एक डिसाइपल भागा भागा आता है। वो कहता है एक इंसान बाहर मदद के लिए गुहार लगा रहा है, क्या हमें उसकी मदद करनी चाहिए? यहाँ पर Zhou zishu जो है वो पहले तो सोचता है कि नहीं करनी चाहिए, वो एक ओमेगा था लेकिन वो एक बहुत अच्छा डिसाइपल था, लेकिन अचानक से पता नहीं क्यों उसका दिल जो है वो सॉफ्ट हो जाता है और वो कहता है ठीक है, जो भी इंसान है उसे अंदर ले जाओ। यहाँ पर वो खुद बाहर इंस्पेक्शन करने आता है कि कहीं ये इंसान कोई मर्डर तो नहीं, कोई असैसिनेशन के you know नियत से तो नहीं आया, कहीं ये किसी को नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा। और Zhou zishu जो है खुद यहाँ पर उसकी तकसीम करने, देखने और उसकी जांच पड़ताल करने जाता है। Zhou zishu जब बाहर आता है तो वो देखता है एक हैंडसम हंक बॉय है, ये कोई और नहीं बल्कि हमारा Wen kexing है, जो कि बहुत ज़्यादा घायल कंडीशन में होता है। Zhou zishu जैसे ही उसे देखता है कि ये काफ़ी अच्छे घर का लग रहा है, इसके कपड़े भी काफ़ी अच्छे हैं, तो यहाँ पर Wen kexing जो है वो Zhou zishu की तरफ देखता है और अचानक से बेहोश हो जाता है। Wen kexing एक अल्फ़ा है, उसे काफ़ी सारी चोट आई हुई थी, ऐसा लग रहा था जैसे उसे काफ़ी सारे लोगों ने मिलके मारा हो। उसके शरीर पे तलवारों से घाव के निशान थे। यहाँ पर Zhou zishu ऑर्डर देता है कि इसे फटाफट से इम्पीरियल हीलर के पास ले जाया जाए। Wen kexing जो कि एकदम से अनकॉन्शियस हो गया था, यहाँ पर पता चल रहा था कि उसका बहुत सारा ब्लड लॉस हुआ है। Zhou zishu यहाँ पर उसे टेम्परेरी फटाफट से जांच पड़ताल के लिए कहता है। वो जानना चाहता था आखिर ये इंसान कौन है जो हेवंस विंडो पे उसे मदद लेने आया है और आखिर इसे इतना ज़्यादा घायल किसने किया। क्या ये इंसान शुभचिंतक है या फिर कोई असैसिनेशन है या फिर या फिर ये किसी साजिश के तहत आया है। यहाँ पर Zhou zishu को ऐसा लग रहा था कि अगर हेवंस विंडो के खिलाफ कोई साजिश कर रहा है तो उसे जो है पनिशमेंट मिलनी चाहिए और वो इस इंसान के यहाँ पर वापस से होश में आने का इंतज़ार कर रहा होता है। इम्पीरियल हीलर बहुत देर तक उसके घावों को देखते हैं, उन्हें सीलते हैं और उसके बाद काफ़ी देर तक उसका एक ऑपरेशन सा चलता है जहाँ पर उसके सारे घावों को सीला जाता है, उसके ब्लड को यहाँ पर रोकने की कोशिश की जाती है और उसके अलावा उसको मेडिसिन लगाकर पट्टियों से बांध दिया जाता है। यहाँ पर दो दिन तक अगले जो हमारा Wen kexing था वो बेहोशी की कंडीशन में था, एक तरह से कहा जाए तो कोमा जैसी सिचुएशन में था, जहाँ पर ना ही उसे कुछ सुध-बुध थी क्योंकि ब्लड लॉस ज़्यादा होने की वजह से वो एकदम से डीप स्लीप में चला गया था। और यहाँ पर जो Zhou zishu था वो जानना चाहता था कि आखिर क्या हो रहा है, क्या कोई बहुत बड़ी साजिश हो रही है, क्या कोई लोग इन्हें मारना चाहते हैं और आखिर ये इंसान हेवन विंडोज़ पे ही क्यों आया है मदद मांगने। वो यहाँ पर इम्पीरियल हीलर को कहता है कि इस इंसान को कुछ भी हो जाए मरना नहीं चाहिए, इसे बचाओ, क्योंकि उसे जानना है कि कहीं कोई बहुत बड़ी चीज़ या साजिश प्रिंस जीन के खिलाफ तो नहीं हो रही, और अगर हो रही है तो इन्हें ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। यहाँ पर डॉक्टर इम्पीरियल हीलर जो है वो पूरी ताकत झोंक देते हैं Wen kexing को, तरह तरह की दवाइयाँ पिलाई जाती हैं। उन्हें पता चलता है कि Wen kexing के जो बॉडी है ना उसमें ऑलरेडी काफ़ी सारा जहर भरा हुआ है, किसी ने उसे हैविली बहुत टाइम से स्लो पॉइजन दिया है, जिसकी वजह से अब जब ये लोग उसे पॉइजन देते मतलब एंटीडोट दे रहे हैं तो यहाँ पर इन लोगों को पता चलता है कि उसकी बॉडी पॉइजन की काफ़ी ज़्यादा आदी हो गई है। फिर ये लोग धीरे धीरे उसके एंटीडोट्स और उसको ऐसे ऐसे पॉइजन देने लगते हैं जो उसकी बॉडी को कर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करे। Wen kexing यहाँ पर अभी भी कोमा स्टेट में था और Zhou zishu बार बार सोचता है ये इंसान काफ़ी हैंडसम है, इसके कपड़ों से लग रहा था। यहाँ पर जब वो उसके कपड़े खंगालता है तो उसे काफ़ी सारे जेड टोकन भी मिलते हैं। वो मन में सोचता है ये इंसान काफ़ी शातिर लग रहा है, या तो ये किसी बड़े घराने से है या फिर ये इंसान कोई लुटेरा है। लेकिन अगर ये लुटेरा है तो इसके पास इतने सारे जेड टोकन क्या कर रहे हैं। वहाँ पर वो एकदम से उन जेड टोकन को देखता है तो एक अजीब अजीब से जेड टोकन उसे देखते हैं जो कि उसने कभी भी कल्टीवेशन की दुनिया में तो नहीं देखे थे। आखिर इस तरह के जेड टोकन चलते कहाँ होंगे। वो मन में अभी सोच ही रहा था कि तभी उसे एक अनाउंसमेंट होती है कि प्रिंस जिन ने यहाँ पर उसे समन किया है। Zhou zishu अपनी सारी चिंताओं को छोड़कर प्रिंस जिन के पास जाता है जो कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा टेंशन में था। प्रिंस जिन बार बार कहता है कि जितने भी लोग जितने भी लोग हमारे खिलाफ जा रहे हैं या हमारी हेवन विंडोज़ को छोड़ छोड़ना चाहते हैं उनको तुम्हें जाकर मारना होगा। मेरे जितने भी पुराने ओल्ड डिसाइपल हैं जो हमारे साथ पढ़े हैं, हम 84 ब्रदर्स थे, हम सारे मिलके एक साथ रहते थे, 84 या 82 ब्रदर्स, और हम लोगों ने हमेशा साथ रहने जीने मरने की कसम खाई थी, हेवन विंडोज़ को सबसे ऊपर पहुंचाने की कसम खाई थी, और तुमने तुमने हमेशा कहा था कि तुम हेवन विंडोज़ के लिए सारा कार्य भार संभालोगे। तो अब मैं चाहता हूँ कि तुम जो भी हमारे गद्दार हैं, जो भी इस सेक्ट को छोड़ के जाना चाहते हैं, क्योंकि इस सेक्ट की एक खासियत है कि आप शादी नहीं कर सकते, आप लाइफ टाइम अकेले रह सकते हो। और जो भी प्यार में आकर या अपनी चीज़ों को, मर्यादाओं को भूल कर शादी जैसी चीज़, प्यार जैसी चीज़ों में पड़ना चाहता है, सेक्ट को छोड़ना चाहता है, वो एक गद्दार है, उससे जाके मार दो। Zhou zishu पहले एक एक ऐसा इंसान था जो कि हमेशा दोस्तों के बीच रहता था। उसके आसपास जितने भी पले बड़े दोस्त थे, कुछ तो उनके साथ युद्ध में मारे गए और कुछ लोग जो कि युद्ध को छोड़कर अब अपनी लाइफ को जीना चाहते थे, क्योंकि यंग एज में किसी को पता नहीं होता हमारा गोल क्या है। लेकिन जब जब इंसान बड़ा होने लगता है तो उसे ऐसा लगता है कि शायद किसी के लिए लड़ना और अपनी ज़िंदगी को ज़ाया करना बेकार है, इससे अच्छा हम शादी करें, किसी के प्यार में पड़े, उसके साथ पूरी ज़िंदगी देखें, उतार चढ़ाव देखें और बहुत सारी चीज़ें करें। Zhou zishu जिसकी मेंटालिटी अभी भी यही थी कि उसे प्रिंस जिन को ही सर्व करना है। यहाँ पर उसे नहीं पता था कि वो किसे मारने जा रहा है। उसे टास्क दिया गया और वो उस टास्क को परफॉर्म करने के लिए चला गया। Wen kexing जो कि यहाँ पे अभी भी कोमा की स्टेट में है, वो अपने कोमा से जूझ रहा है। उसके अंतर मन में बार बार ये आ रहा था कि उसे जल्द से जल्द ठीक होना है, लेकिन उसकी बॉडी अभी भी बहुत ज़्यादा वीक होती है क्योंकि उसने हैवी ब्लड लॉस उसका हो चुका था। यहाँ पर Zhou zishu जो था वो वहाँ पर लड़ने जाता है और जो भी, जिस भी इंसान ने उनके साथ गद्दारी की है उस इंसान को पहले तो वो मार देते हैं और उसके बाद उसकी प्रेमिका को भी मारने जा रहे होते हैं और उसकी प्रेमिका का वो गर्दन काट देते हैं। जब वो उसकी प्रेमिका की गर्दन काट देते हैं तो उसके बाद यहाँ पर Zhou zishu को उसकी प्रेमिका के बालों में एक फैमिलियर सी चीज़ दिखती है। वो जैसे ही उस फैमिलियर सी चीज़ को उठाता है तो उसे याद आता है ये ये चीज़ ये चीज़ उसके एक बेस्ट फ्रेंड की है। उसका एक बेस्ट फ्रेंड जो हमेशा उससे बहुत सारी बातें करा करता था, बचपन से उसके साथ रहा है, वो डिसाइपल रहा है और उन्होंने हमेशा जीने मरने की कस्में खाई थी। और कुछ टाइम पहले प्रिंस जिन ने उसे ये अनाउंस कर दिया था कि वो एक युद्ध में मारा गया। अब उसे ये पता चलता है कि जो उसका जो दोस्त था ना, वो कभी युद्ध में मारा ही नहीं गया, बल्कि प्रिंस जिन ने उसे झूठ बोला था, क्योंकि प्रिंस जिन को पता था ये इंसान इस सेक्ट को छोड़ना चाहता है और इन्होंने वॉफ्स ली थी कि ये इस सेक्ट को कभी नहीं छोड़ सकते। और शायद वो प्यार में पड़कर बाद में Zhou zishu जिस साथी को उसने मारा गला रोंद के अंधेरे में, उसने उसका चेहरा भी नहीं देखा। Zhou zishu को बहुत ही धक्का लगता है, वो उस हेयर पिन को उठाता है और अब वापस से उस इंसान का चेहरा देखने जाता है जिसे उसने मारा है। और जब वो उस इंसान का चेहरा देखता है तो वो और भी ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है। ये वही इंसान था जिसके साथ ये हमेशा से दोस्ती निभाता आया, साथ बैठ के ये निवाले खाते थे, साथ इन्होंने पनिशमेंट झेली है। इन्होंने लाइफ के लगभग, मतलब जब से Zhou zishu ने होश संभाला है अपनी लाइफ, ये लगभग बारह तेरह साल की उम्र में, छोटी सी उम्र से ही ये लोग फाइटिंग में आ गए थे, इस सेक्ट के लिए लड़ रहे थे। और आज जब वो देखता है कि जब इनकी एडल्टहुड हो गई है तो उसी इंसान को इसने अपने हाथ से मार दिया। ये देखने के बाद Zhou zishu स्कैटर हो जाता है, टूट जाता है, उसकी आंखों से आंसू नहीं रुकते कि इसने ये क्या किया, अपने भाई जैसे इंसान जिससे ये सबसे ज़्यादा प्यार करता था और हमेशा कहता था कि मैं तेरी रक्षा करूँगा, उस इंसान को इसने जब अपने हाथ से मारा तो Zhou zishu बहुत ज़्यादा टूट जाता है। वो वहाँ रोता है, टूट जाता है, उसे खींच खींच के सारे लोग जो है वापस से सेक्ट में लाते हैं। उसे ये लग रहा था कि जैसे प्रिंस जिन ने उसे धोखा दे दिया, उसके हाथों एक ऐसे इंसान का Murder करवाया जिसे वो सबसे ज़्यादा अपनी लाइफ में एडमायर करता था, प्यार करता था। वो यहाँ पर उस इंसान से बहुत ज़्यादा एक भाई वाला प्यार उसके मन में था, ब्रदरहुड वाले रिलेशनशिप थे। और यहाँ पर उसे लिटरली इतना दुख लगता है ना कि वो कुछ दिनों तक खाता ही नहीं, वो Wen kexing की और बाकी सबकी चिंता ही छोड़ देता है। यहाँ पर उसे ऐसा लगता है कि अब वो है यहाँ पर नहीं रह सकता हेवंस विंडोज़ के अंदर, अब उसे यहाँ से वापस जाना है, उसे यहाँ रहना ही नहीं। मतलब जिस जगह पे उसके भाई बंधु नहीं हैं, जिस जगह पे कोई भी नहीं है, वो उनके लिए आया था, उनके साथ काम करने आया था, और अब वो प्रिंस जिन के अंडर काम करके क्या करेगा। प्रिंस जिन को तो और भी ज़्यादा फेथफुल लोग मिल जाएंगे, लेकिन उसके लिए जो इम्पोर्टेंट लोग थे, क्योंकि उसके बचपन में पेरेंट्स गुजर गए थे और जवानी में सिर्फ कुछ दोस्त ही तो होते हैं जो सहारा होते हैं, और वो भी अगर चले जाएं, गुजर जाएं, तो उसके बाद एक इंसान के पास क्या ही बचता है। यहाँ पर वैसे भी वो अपनी जीने की होप खो चुका था, क्योंकि हेवंस विंडो का एक निज़ाम था कि अगर आपको यहाँ से बाहर जाना है तो आपको अपने अंदर सात कीलें ठुकवानी होंगी, और वो सात कीलें धीरे धीरे जहर का काम करेंगी, और उसके बाद धीरे धीरे आपकी सारी शक्तियाँ, सारी इंद्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। यहाँ पर वो चीज़ ये जानता था, और Zhou zishu जो है वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा निराश होकर अब यहाँ पर वो जिन की तरफ जा रहा था, प्रिंस जिन जो उसे सज़ा देने वाले थे उनकी तरफ बढ़ता है, और वो उनसे गुहार लगाने वाला था कि उसे भी वो सात कीलें ठोक दी जाए उसके जिस्म के अंदर। और अब वो अपने भाइयों के पास मरने के बाद उन लोगों को फेस करना चाहता है। उसे नहीं पता वो कैसे फेस करेगा, लेकिन अब उसे जीना नहीं है। ये बहुत सारी चीज़ें उसके मन में चल रही थी और वो एक एक करके कदम आगे बढ़ा रहा था कि तभी उसे उसे कुछ इम्पीरियल हीलर घेर लेते हैं और कहते हैं, आप आप क्या कर रहे हैं? Zhou zishu कहता है, तुम मेरे रास्ते से हटो, यहाँ पे क्या कर रहे हो? तो वो लोग कहते हैं, आपने जिस जिस इंसान को यहाँ पर लेके आए थे और उसका इलाज करने के लिए कहा था, उस इंसान को होश आ गया है, आप हमारे साथ चलिए। Zhou zishu दो मिनट के लिए तो भूल गया था, क्योंकि ये काफ़ी दिनों से चीज़ों में लगा हुआ था, उलझा हुआ था, और इसे पता ही नहीं चला कब ये सब काम होते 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 एक हफ़्ता बीत गया था। एक हफ़्ते बाद फाइनली उस इंसान को होश आया था जो कि बेहोश पड़ा था। Zhou zishu पहले तो बहुत टूट चुका था उस इंसान को ढूंढने, अब इसका क्या लेना देना किसी इम्पीरियल हीलर ने किसको ठीक किया है किसको नहीं, इस सेक्ट में कौन असैसिनेट करने आ रहा है कौन नहीं। लेकिन फिर इम्पीरियल हीलर रोकता है और कहता है, अगर आप अगर आप साथ नहीं चलेंगे तो हमें उस इंसान को जहर दे के मारना होगा, क्योंकि आप अगर उसे इंटरोगेट नहीं करेंगे और यहाँ की कोई भी खबर उसने बाहर जाके लीक कर दी तो हमें उसे मारना होगा। आप इंटरोगेट नहीं करें तो ठीक है, हम उसे जहर दे के मार देते हैं। तभी Zhou zishu के कदम रुक जाते हैं और वो कहता है, रुको मैं अभी आता हूँ तुम लोगों के साथ। और यहाँ पर Zhou zishu Zhou zishu जो कि जा रहा था खुद को मारने के लिए, वो वहीं रुक जाता है और कहता है नहीं, मैं उस इंसान से पहले इंटेरोगेशन करना चाहता हूँ। और यहाँ पर वो इम्पीरियल हीलर के साथ चला जाता है उस इंसान को इंटेरोगेट करने। गाइस यहाँ पर ये छोटा सा एपिसोड ख़त्म होता है। I hope आपको आज का पार्ट अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियोस को लाइक, बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस। और गाइस मैं इसके थोड़े लंबे एपिसोड नहीं बना पाऊँगी, आज तो मैंने ऑन द स्पॉट इसकी स्टोरी बनाई है, बट आगे चल के मैं कोशिश करूँगी कि थोड़े बहुत लंबे मैं इसके एपिसोड बनाऊँ। बट अगर आपको ये Fanfiction अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you. स्पेशली ये WenZhou लोगों के लिए है जो कमेंट सेक्शन में बार बार कहते थे दी WenZhou लाइए, तो मैं आप लोगों के लिए गाइस ले आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। बाय।